Hello everyone and I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो आज हम बात करेंगे 2023 Strategy की। बहुत डिमांड आ रही थी, बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी कि 2023 पे स्ट्रेटजी बनाओ, क्योंकि मुझे लगता है कि मेरे पास 75 परसेंट एस्पिरेंट्स जो हैं वो 2023 को एग्जाम देंगे। तो मैंने सोचा ठीक है ठीक है, फरवरी मंथ स्टार्ट हो गया है और अभी से अगर हम टोटल बात करें तो 16 महीने हमारे पास हैं, 16 मंथ्स हमारे पास हैं और 16 मंथ्स एक अच्छा खासा टाइम होता है। अगर आप कंप्लीट बिगनर भी हो, आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है, आपको कुछ नहीं पता एग्जाम के बारे में, तो अभी भी 16 मंथ्स एक सफिशिएंट टाइम होता है। अगर आप 7 to 8 hours consistent basis पे तैयारी करते हो, एक सही डायरेक्शन में करते हो, तो yes it is pretty much possible. देखो, सबसे पहले मैं एक चीज़ बोलूंगा कि यार देखो, प्लान होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, स्पेशली यूपीएससी एग्जाम में। ये 3-4 महीने का एग्जाम नहीं है, ये बेसिकली आपका लंबा चलता है, मिनिमम 2 साल लग जाते हैं पूरे, अगर हम प्रिपरेशन को जोड़ें और साथ में जो एग्जामिनेशन फेजेस हैं, ठीक है, तो 2 साल की ये जर्नी है मिनिमम। तो इसमें यार देखो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो ध्यान में रखनी पड़ती हैं, आपको अपना प्लान पता होना चाहिए। देखो बहुत से एस्पिरेंट्स ये गलती करते हैं कि देखो टारगेट पहले तो कईयों का फिक्स नहीं होता कि एग्जाम कब देना है। अभी जैसे जो अभी जिन्होंने नवंबर दिसंबर में स्टार्ट किया होगा तो उनको फिक्स नहीं है कि 2022 देंगे नहीं देंगे, फिर या तो 23 देंगे। तो यार सबसे पहले तो आपको फिक्स करना पड़ता है कि आपने एग्जाम कब देना है, क्योंकि जब आपको पता रहेगा कि यार ये मेरा टारगेट ईयर है, 2023 is my target year, तो आप उस हिसाब से प्लानिंग करोगे, उस हिसाब से अपनी स्ट्रेटेजी बनाओगे। एंड एक बार आपका प्लान बन जाता है, टाइम टेबल बन जाता है, आपको उसको स्ट्रिक्टली और रिलीजियसली उसको फॉलो करना ही करना है। अगर आपके पास प्लान नहीं है, देखो डेली मैं बहुत से एस्पिरेंट से बात करता हूँ। अब होता क्या है, जब मैं आ, कई बार जब एस्पिरेंट्स बोलते हैं कि आ, मन नहीं कर रहा पढ़ने का और वो कंसिस्टेंसी मेंटेन नहीं हो पा रही है, अपने टारगेट्स नहीं फॉलो कर पा रहा, समझ में नहीं आ रहा कैसे आगे तैयारी को you know carry करूं। मैं सिंपल उनसे एक चीज़ पूछता हूं कि एक बात मुझे बताओ, आपका अगले एक साल का रोड मैप तैयार है क्या? मुझे पता है आंसर उनका आता है नहीं, हमारा रोड मैप तो तैयार नहीं है। मैं उनसे पूछता हूँ कि अगले एक महीने आपने क्या पढ़ना है ये आपको पता है? बोलते हैं हमें ये भी नहीं पता है कि अगले एक महीने। यार जब आपको यही नहीं पता है कि आपने अगले एक महीने दो महीने क्या पढ़ना है, तो आप फिर कैसे इस एग्जाम को क्लियर करोगे? यही गलती मैंने स्टार्टिंग में करी थी। जैसे आप में से बहुत बोलते हैं कि मैंने क्या गलती करी थी, स्टार्टिंग के 2 साल मेरा कोई प्लान ही नहीं था। उठे हैं, ठीक है, अपना एनसीईआरटीज पढ़ ली, आज पॉलिटी पढ़ ली, कल हिस्ट्री पढ़ ली, कभी ऑनलाइन लेक्चर्स देख लिए, कभी अरे लक्ष्मीकांत देख लेते हैं, कभी कंपाइलेशन पढ़ ली। मेरा भी स्टार्टिंग में ऐसा सीन था। Then I realise कि ये एक सही तरीका नहीं होता है। जो टॉपर्स होते हैं, जो you know एक या दो अटेम्प्ट में निकालते हैं, उनका एक प्रॉपर एक स्ट्रेटेजी होती है। आप किसी भी टॉपर का वीडियो देखना, वो क्लियर कट बोलेगा भैया एक बार हमने अपना रिसर्च करा, एक साल का हमारा प्लान रेडी था और हमें पता था कि अगले एक साल हमने क्या फॉलो करना है। क्योंकि अगर आपको पता है कि अगले एक साल आप क्या फॉलो करोगे तो उसके अकॉर्डिंगली ही आप अच्छे से प्रोसीड कर पाओगे, क्योंकि आपको पता है कि ठीक है भाई एक साल का मेरे पास टाइम है और अगले 3 महीने में मैंने ये सारी चीज़ें करनी है, फिर मैंने ऑप्शनल पकड़ना है, फिर मॉक्स लगाने उसी दौरान, और उसके बाद मेरा ऑप्शनल इस टाइम तक कंप्लीट हो जाना चाहिए और एंड के 2-3 महीने I will do revision and ठीक है, ये मेरी पूरी कोशिश रहेगी और उसके बाद देखते हैं एग्जाम कैसा होता है।
तो मैं आपको आज 2023 की स्ट्रेटेजी बताऊंगा। और देखो थोड़ा इंट्रोडक्शन देना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि एकदम से मैं नहीं वीडियो स्टार्ट करते ही मैं नहीं बोल सकता ठीक है भाई 2023 की स्टार्ट करते हैं और आ, फेज वन में ये, ऐसा नहीं है। तो थोड़ा सा चीज़ों को समझाना पड़ता है। देखो किसी भी कोई मैं अगर कोई पॉइंट रख रहा हूँ कि जो मैं आपको स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ तो उसका प्रमाण क्या है भाई, कुछ आपको फैक्ट्स और डेटा भी तो देना पड़ेगा ना कि जो मैं चीज़ बना रहा हूँ तो उसका किस बेसिस पे है। तो जो ये इंट्रोडक्शन दिया है ये थोड़ा सा एक्सप्लेन करने के लिए होता है कि स्ट्रेटेजी इसलिए इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। तो अगर देखो ये बेसिकली उनके लिए है जो 2023 में देंगे, ठीक। देखो जो 2023 में दे रहा है तो आपको अगर फेब्रवरी से मैंने स्ट्रेटेजी बनाई है, देखो मैं मानता हूं, मैं ये मान के चलता हूं कि आप एक कंप्लीट बिगनर हैं, आपने एनसीईआरटीज भी नहीं पढ़ी, आपको कुछ ही नहीं पता यूपीएससी एग्जाम के बारे में, लेकिन आपने मन बना दिया है कि आपने एग्जाम देना है और आप श्योर हैं उस you know regarding this and 2023 में आपने एग्जाम देना है, क्लियर कट बात है। तो देखो यहां से अगर हम बात करते हैं, देखो मोस्टली एग्जाम होता है जून में, प्रीलिम्स या तो बिगिनिंग जून में होगा या मई एंड में होगा, ये मान के चलते हैं। तो आपके पास 16 मंथ्स है, ठीक है, 16 महीने आपके पास, 16 महीने आपके पास है। अब सबसे पहले मैंने एग्जाम को 5 फेजेस में डिवाइड कर दिया है, ठीक है ना। मैंने अलग अलग फेजेस में डिवाइड किया है क्योंकि अलग अलग फेज में आप अलग अलग चीजें पढ़ोगे और आपकी अप्रोच थोड़ी सी अलग होगी। देखो सबसे पहला फेज मैंने रखा है आपका बेसिक अंडरस्टैंडिंग फेज कि यार आपको एग्जाम को समझना है। ज्यादा टाइम नहीं दिया है मैंने, सिर्फ 10 दिन रखे हैं। 10 दिन में मुझे लगता है सफिशिएंट है। आप मुश्किल से 2-3 घंटे में एग्जाम पैटर्न अच्छे से समझें। सिलेबस आप ऐसा कर सकते हैं, याद हो जाए तो अच्छी बात है, अदरवाइज 2-3 डेज में थोड़ा डिटेल में उसको अच्छे से समझें। आजकल देखो तरह तरह कोचिंग जो इंस्टीट्यूट्स हैं उन्होंने अपने थोड़ा सा डिटेल में वो एक्सपेंड करके पीडीएफ प्रोवाइड करते हैं, आप कोई भी फॉलो कर सकते हो, थोड़ा आपको आइडिया लग जाएगा कि सिलेबस इन डेप्थ है क्या, ठीक है। तीसरी चीज आती है पीवाईक्यू एनालिसिस। आपको क्या करना है, थोड़ा सा आप पिछले मैं कहूँगा 3-4 साल के पेपर्स अभी बिगनिंग में थोड़ा एक गो थ्रू करें कि यार कैसे पेपर आए थे, क्योंकि पिछले 2-3 साल से ट्रेंड चेंज हो रहा है, पैटर्न चेंज हो रहा है। तो थोड़ा सा पिछले 3 साल के पेपर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपको पता होना चाहिए कि भाई उसमें आ क्या रहा है, ठीक। पहली चीज तो ये हो गई। आपको इस चीज में दस देने, 10 दिन देने हैं तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि यार ठीक है एग्जाम में क्या सिलेबस है, क्या पैटर्न होता है, कौन से सब्जेक्ट कहाँ पर हैं। थोड़ा सा ये जानना बहुत जरूरी है क्योंकि बहुत से एस्पिरेंट्स एनसीईआरटीज खत्म करने वाले, लेकिन जब उनसे छोटा सा एक माइक्रो टॉपिक के बारे में कुछ पूछ लें तो उन्हें लगता है कि यार ये सिलेबस में तो है ही नहीं। फिर जब सिलेबस खोल के देखते हैं तो हाँ सिलेबस में तो है। तो यार ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर ऐसे हाल है फिर तो मतलब ये तो वही बात हो गई कि फिर फॉर्मेलिटी के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो भाई यूपीएससी का एग्जाम फॉर्मेलिटी के लिए तैयारी मत करो। मैं एक चीज हमेशा बोलता हूं, अगर यूपीएससी के एग्जाम में हल्के ले लिया आपने, अगर आपने सोचा कि यार 6 अटेम्प्ट हैं, ठीक है, पहले नहीं तो दूसरे में हो जाएगा, दूसरे नहीं तो तीसरे में हो जाएगा, और ये अगर आपकी ऐसी अप्रोच है ना तो 10 साल भी कम पड़ जाएंगे, मैं क्लियर कट बता रहा हूँ। अगर आप हार्ड वर्किंग हैं, you are like consistent, dedicated, ठीक है, अगर किसी का ऐसे पहले अटेम्प्ट में नहीं निकलता ना, लेकिन मैं शॉर्ट शॉर्ट बोल सकता हूँ, ऐसे इंसान का दूसरे या थर्ड अटेम्प्ट में पक्का निकलेगा, नोबडी कैन स्टॉप इट। तो ये बहुत एक डिफरेंस होता है, आपकी अप्रोच बहुत मैटर करती है, आपका एटीट्यूड बहुत मैटर करता है।
तो ये पहली चीज हो गई, ठीक। अब फेज टू की बात करते हैं। देखो फेज टू एक कह सकता हूं कि मेरा एक फाउंडेशन फेज है, ठीक। फेज टू में आप क्या करेंगे, बेसिकली फेज टू जो फेब्रवरी का रिमेनिंग डेज है, और जो चीज मैं आपको ये बता रहा हूँ इसको आप नोट डाउन भी कर देना, सो that आपके पास पेपर में रहेगा तो ज़्यादा हेल्प होगा, ठीक है ना। फेब्रवरी, मार्च, अप्रैल, मई, मई तक आपका क्या टारगेट रहेगा, आपको एनसीईआरटीज कंप्लीट करनी है, ठीक है ना। एनसीईआरटीज पूरी अच्छे से करनी है, बेसिक से सिक्स क्लास से सफिशिएंट टाइम है आपके पास। साथ में आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर पेपर्स का आप थोड़े से आप क्वेश्चंस थोड़ा सॉल्व करना स्टार्ट कर सकते हो, या थोड़ा डिटेल में समझो, क्वेश्चन देखो, आंसर देखो, प्रीलिम्स के भी और मेंस के भी थोड़े थोड़े आप बेसिकली सेलेक्ट कर सकते हो कुछ क्वेश्चंस की, चलो आज दस क्वेश्चन करते हैं, कल मेंस के पांच you know questions देख लेंगे, लाइक that. तो अगले मई तक आपको एक तो पीवाईक्यूज का अच्छा सा अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी, पता चल जाएगा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन से हैं। फिर आपकी एनसीईआरटी जो बेसिक फाउंडेशन है वो क्लियर हो जाएगा, वो मजबूत हो जाएगा, तो आगे आपको दिक्कत नहीं आएगी। और बाकी न्यूज़पेपर आपको डेली पढ़ना है। देखो कुछ चीजें जैसे कि न्यूज़पेपर आपको डे वन से day you know one day before your examination पढ़ना है, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत से बोलते हैं प्रीलिम से पंद्रह दिन पहले छोड़ दो, मैं कहता हूँ it hardly takes thirty minutes, तो एक रीडिंग मारने में कोई दिक्कत नहीं है, तो एंड तक आप पढ़ सकते हो, ठीक। तो अगले चार महीने में आपका यही फेज टू में आपका यही फोकस रहेगा कि एनसीईआरटीज आपको अच्छे से पढ़नी है और आपका जो मंथ सॉरी न्यूज़पेपर है, और साथ में तीसरी चीज आपकी पीवाईक्यूज, ठीक है जी। तो ये हो गया आपका फेज टू। अब एक खास बात ये रखने वाली बात ये है, जो एनसीईआरटीज है, एनसीईआरटीज में देखो कुछ इंपॉर्टेंट एनसीईआरटीज हैं और कुछ नॉर्मल एनसीईआरटीज हैं, वो ऑलरेडी मैंने बहुत बार मेंशन कर रखी हैं, आप उन्हें देख सकते हो। अगर आप एक साइंस बैकग्राउंड से हो तो मैं रिकमेंड करूंगा सारी एनसीईआरटीज पढ़ो। आर्ट्स बैकग्राउंड से हो तो I will say ठीक है, आप इलेवन ट्वेल्थ में ज़्यादा फोकस कर सकते हो, बाकियों की जस्ट एक नॉर्मल रीडिंग कर सकते हो, ठीक है, थोड़ा सा एक ब्रश अप के लिए। अब बात करते हैं फेज थ्री। फेज थ्री सबसे इंपॉर्टेंट फेज है इस यूपीएससी प्रिपरेशन का। यहां पर अगर आपने अच्छे से प्रिपरेशन कर दी, ये लगा लो आपके सक्सेस के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे, क्योंकि फेज थ्री में हमने करनी है बिल्कुल हैवी हैवी चीजें, ठीक है ना। फेज थ्री लंबा भी चलेगा, फेज थ्री चलेगा आपका जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक, सात दिन आपका फेज थ्री चलेगा। और ये बहुत इंपॉर्टेंट फेज है, क्योंकि इस फेज में आपने अपने जीएस के वन टू थ्री, अपने जीएस वन टू थ्री कंप्लीट करना है मेंस का, साथ में आपने अपना ऑप्शनल भी कंप्लीट करना है, और साथ में आपने अब टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर देनी है, यानी कि प्रीलिम्स के टेस्ट आपने देने हैं और साथ में मेंस की आंसर राइटिंग स्टार्ट कर देनी है। अब मैं थोड़ा सा ब्रेक करता हूं। देखो इन सात महीने में सबसे पहले ऑप्शनल को कवर करते हैं। ऑप्शनल देखो, ऑप्शनल का अगर मैं एक बात करूं, ऑन एंड अराउंड चार से पांच महीने ऑप्शनल कंप्लीट हो जाता है। चार से पांच महीने ऐसे नहीं कि आपको डेली छह सात घंटे पढ़ना पड़ेगा। अगर आप ऑप्शनल को दो तीन घंटे देते हो डेली बेसिस पे, तो आपका कोई भी ऑप्शनल है चार से छह महीने में कंप्लीट हो जाएगा। तो बेसिकली आप दो घंटे ऑप्शनल को दे सकते हो डेली बेसिस पे और आपका ऑप्शनल कंप्लीट हो जाएगा। अलॉन्ग विद that एक रिवीजन आपको करना है ऑप्शनल खत्म होने के बाद ही, सो that आप भूले ना चीजों को। ऑप्शनल आपका कवर हो गया है।
अब आपको मंथली मैगजीन स्टार्ट करनी है। देखो मंथली मैगजीन में एक क्लियर कट चीज बोलता हूं, एक मंथली मैगजीन आपको पढ़नी है, जैसे विजन की पढ़ सकते हो, राव की पढ़ सकते हो, इनसाइट की पढ़ सकते हो, दृष्टि की पढ़ सकते हो, आपकी चॉइस है, जो मर्जी पढ़ो। एक मंथली मैगजीन फॉलो करो। एग्जाम से एक साल पहले यानी कि जून से आप स्टार्ट करो और अगले मई तक, ठीक। ये होती है मंथली बेसिस पे आप कंप्लीट करो तो आपकी ये मंथली मैगजीन हो गई। जो न्यूज़पेपर है वो तो चलता रहेगा। अब दूसरा आता है योजना। देखो योजना होता है इशू बेस्ड। बहुत से एस्पिरेंट्स कंफ्यूज होते हैं, यार हम योजना पढ़ें कि मंथली मैगजीन पढ़ें विजन की। यार विजन की जो मंथली मैगजीन है उसमें करंट अफेयर का कंपाइलेशन है, उसमें जो मंथली जो करंट अफेयर्स आ रहे हैं न्यूज़पेपर के, पीआईबी के, अलग अलग जो इश्यूज हैं वो एक मैगजीन में सारी चीज़ है। लेकिन जो योजना है वो इशू बेस्ड होती है। जैसे कि भाई अभी जैसे बजट आ गया, हो सकता है आपकी जो फरवरी की योजना होगी वो बजट पे आ जाए, अभी हो सकता है कि अगली एक एजुकेशन सेक्टर पे आ जाए, ठीक है ना, हेल्थ सेक्टर पे आ जाए, इंफ्रास्ट्रक्चर पे आ जाए, डिजिटल पे आ जाए, ठीक है ना, डिजिटल एरा पे आ जाए, मेक इन इंडिया, कुछ भी आ सकता है, इशू बेस्ड है। तो वो एक इशू पकड़ेंगे, उसके अंदर सारे जो एडिटोरियल्स आर्टिकल्स होंगे वो इशू उस इशू पे होंगे। तो कहने का मतलब आपका एक इशू मजबूत होगा, लेकिन दोनों के अलग फायदे हैं। तो मैं योजना बेसिकली मेंस में बहुत हेल्प करती है। तो योजना आप करोगे अगस्त सितंबर से स्टार्ट, ठीक है ना, और वो भी आपके मेंस तक योजना बिल्कुल पढ़ सकते हो। करंट अफेयर्स के लिए बस मैं तीन चीजें ही बोलता हूँ। इसके अलावा देखो न्यूज़पेपर है आपका, मंथली मैगजीन और बाकी योजना, और साथ में पीआईबी आप विजिट कर सकते हो, ठीक है ना, गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है, पीआईबी पे आप जाओ। पीआईबी में देखो प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, ज्यादा आपको टेंशन नहीं लेनी क्या पढ़े क्या नहीं पढ़े। मोस्टली क्या होता है गवर्नमेंट रिलीज है, जो गवर्नमेंट इनिशिएटिव है, कोई गवर्नमेंट का कोई नया प्रोग्राम है, ठीक है, गवर्नमेंट स्कीम है, तो कुछ भी गवर्नमेंट से रिलेटेड कुछ जो आपको दमदार लगती है आप उसे पढ़ सकते हो। मुश्किल से दस पंद्रह मिनट देने हैं पीआईबी वेबसाइट में जाके, आपको ज्यादा टेंशन नहीं लेनी है। तो ये आपका करंट अफेयर का सोर्सेज है और इससे हटके आपको करंट अफेयर कुछ नहीं पढ़ना है, ठीक। अब जो हमारा थ्री फेज था, थर्ड फेज था बेसिकली जो जून से दिसंबर तक, जिसमें ऑप्शनल मैंने आपको बता दिया है, मंथली मैगजीन का मैंने आपको बता दिया है। अब बात करते हैं पहले जो स्टैटिक पोर्शन है उसको मैं थोड़ी देर उसको एंड में थोड़ा बताऊंगा, उससे पहले जो छोटी छोटी आसान चीजें हैं उनको बता देता हूं। देखो अब जो साथ में जो आप चीज करोगे ना, जैसे G S one two three, मैंने कहा G S one two three के जो मेजर सब्जेक्ट्स हैं आपको सबसे पहले उनकी प्रायोरिटी रखनी है। आज जैसे कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी और आपका एनवायरनमेंट। तो आपका ये टारगेट रहना चाहिए कि यार इस फेज में इन मेजर सब्जेक्ट्स को मुझे कंप्लीट करना है। जैसे कि आप पहले इकोनॉमी स्टार्ट करोगे तो आप कैसे कर सकते हो, आप एक टारगेट ले सकते हो कि ठीक है मेरे को ऑप्शनल भी करना है, बाकी चीजें भी हैं, तो चलो इकोनॉमी को मैं बीस दिन दे देता हूं। या फिर आप कहते हो कि चलो मैं दो सब्जेक्ट साथ में लेके चलता हूं, इकोनॉमी और पॉलिटी, एक दिन इकोनॉमी पढ़ लूंगा, एक दिन पॉलिटी पढ़ लूंगा, आपकी चॉइस से कर सकते हो। बट मैं कहता हूं एक सब्जेक्ट को सीक्वेंस में पढ़ना चाहिए, क्योंकि जब एक सब्जेक्ट को हम सीक्वेंस में पढ़ते हैं जो चैप्टर्स होते हैं इंटरकनेक्टेड होते हैं। चैप्टर वन जो आप पढ़ोगे तो चैप्टर वन जो उसकी जो अंडरस्टैंडिंग होगी वो चैप्टर टू में हेल्प करेगी। तो एक सीक्वेंस में पढ़ना बेटर रहता है। पढ़ने के लिए तो आप कैसे भी पढ़ सकते हो, बट एक चीज को मैं कहता हूँ अच्छे से अच्छे से कंप्लीट करो। आपने मान लीजिए इकोनॉमी पहले पढ़ा, बीस पच्चीस दिन आपने इकोनॉमी को अच्छे से दिए डिटेल में, आपका इकोनॉमी अच्छे से कवर हो गया, आपका मेजर एक चंक यूपीएससी सिलेबस का कवर हो गया। अब क्या करोगे, अब जब आप मान लीजिए बाद में आपने पॉलिटी स्टार्ट करी बीस पच्चीस दिन, तो इकोनॉमी कवर होने के बाद जब आप पॉलिटी पढ़ोगे तो यस जो इकोनॉमी है उसका रिवीजन मारते रहो डेली डेली या ऑल्टरनेटिव डेज पे जो भी आपने इकोनॉमी पढ़ी है पिछले बीस पच्चीस दिन उसका रिवीजन मारो। और ऐसे ही जब आपकी पॉलिटी हो जाएगी फिर आप हिस्ट्री पे आओगे तो वो जो पीछे पॉलिटी इकोनॉमी था उनका रिवीजन मारो, और जितना ज़्यादा रिवीजन आप मारोगे उतना आपको रिटेन रहेंगी चीज़ें, उतनी जल्दी आप रिकॉल कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट, जितने जल्दी जल्दी आप या ज़्यादा रिवीजन मारोगे तो वो चीज़ें उतने आसानी से और उतने जल्दी आप कवर कर पाओगे। सिंपल सी बात है। लक्ष्मीकांत की बात करते हैं ना, लक्ष्मीकांत जब आप एक पहले बार पढ़ोगे तो हो सकता है पंद्रह बीस दिन लगे, जब आप दूसरी बार उसका रिवीजन मारोगे तो इट वुड हार्डली टेक मुश्किल से थ्री फोर डेज। लेकिन छः सात आठ दस you know revision के बाद चार पांच रिवीजन बेसिकली आठ दस तो बहुत कम लोग कर पाते हैं, बट इतनी भी नीड नहीं है। अगर आप थोड़ा बहुत पाँच छः रिवीजन भी करते हो सफिशिएंट है। मैं कहता हूँ पांच time revision is a must. मुश्किल से आपको I can say hours का काम है फिर, ठीक है ना। और प्रीलिम से पहले तो मुश्किल से आप चार पांच घंटे में सारी बुक रिवाइज कर दोगे, बट वो तभी पॉसिबल है जब आप रेगुलर बेसिस पे रिवीजन मार रहे हो। तो ये आपका जीएस को ऐसे कंप्लीट करना है, ठीक। और सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है, देखो आंसर राइटिंग और बेसिकली ऑब्जेक्टिव मॉक्स, जिस मॉक्स जैसे कि हम बोलते हैं। सबसे पहले जब आप एक, एक थोड़ा सा एक चीज़ ऐड करूंगा, जो एनसीईआरटीज के जब आप एनसीईआरटीज बुक्स पढ़ रहे होंगे ना, तो एनसीईआरटीज के जैसे चैप्टर खत्म होता है तो चैप्टर के पीछे जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस और जो सब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहते हैं उनको सॉल्व करो, उससे थोड़ा सा आपकी आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस भी हो जाएगी और जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस है उसकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। अब आप जब जीएस के सब्जेक्ट्स कंप्लीट कर रहे हो तो साइड बाय साइड आप थोड़ा बहुत आंसर राइटिंग स्टार्ट कर सकते हो। या तो आप ऑल्टरनेटिव डेज पे करो कि ठीक है तीन चार क्वेश्चन लिए डेली बेस पे जो भी आप पढ़ रहे हो उसका आंसर लगाओ, या फिर आप पीवाई क्यूज हैं जो यूपीएससी के उनके क्वेश्चन आंसर सॉल्व कर सकते हो, या फिर विजन की मेन 365 या फिर इनसाइट की सिक्योर सिनॉप्सिस से भी हेल्प ले सकते हो। कहने का मतलब है आंसर राइटिंग अगर आप खुद से कर रहे हो बिना किसी के गाइडेंस के तो आपके पास सॉल्व आंसर होना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो भी आप आंसर लिखोगे अगर वो आप किसी से चेक नहीं करवा रहे हो तो दिक्कत है। इसलिए सॉल्व आंसर्स लोगे तो आप देख लोगे कि कि कैसे आंसर लिखा है, तो आप अपने हिसाब से फ्रेम कर दोगे चीजें, ठीक है। तो इसलिए मैं ये चीज कहता हूं। अब मॉक्स की बात करते हैं। यस, आप मई जून से या जुलाई अगस्त आपकी चॉइस है, आप वीकली बेसिस पे मॉक लगाओ, खत्म बात। विजन के हैं, देखो मिक्स मॉक्स लगाया करो, कुछ विजन के लगा लिए, कुछ इनसाइट के लगा लिए, कुछ राव के लगा लिए, कुछ दृष्टि के लगा लिए, हर इंस्टीट्यूट के अलग अलग आठ दस मॉक लगाओ, सो दैट वेराइटी आपके पास रहेगी। किसी का टफ लेवल है, किसी का आसान लेवल है, ये सारी चीजें हैं। तो आप मॉक्स लगाओ। देखो फिर से मैं इस, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट फेज है तो थोड़ी कॉम्प्लिकेशंस हैं, थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए होंगे बहुत से बच्चे, मैं फिर से एक बार क्लियर कर देता हूं। फेज थ्री की जो मैंने बात करी थी, फेज थ्री आपका इंपॉर्टेंट फेज है जो कि जून से दिसंबर तक चलेगा। इन्होंने हल्ला करना स्टार्ट कर दिया है, जब भी मैं बोलता हूं तो मेरे बर्ड्स बदला लेते हैं मुझसे, तो वो प्लीज़ उसको माइंड मत करना। देखो फेज थ्री की बात करते हैं, जून से दिसंबर तक, ठीक, फेज थ्री है। सबसे पहले मैंने कहा है ऑप्शनल आपको कंप्लीट करना है, आप कभी भी ऑप्शनल कंप्लीट कर सकते हो, आगे पीछे आपकी चॉइस है। दिसंबर तक optional along with one revision complete हो जाना चाहिए। डेली आप दो घंटे दोगे, चार पांच महीने में आपका ऑप्शनल कंप्लीट हो जाएगा। जीएस के टॉपिक्स आप उठाओगे, ठीक है, मेजर जो सब्जेक्ट्स हैं उनको उठाओगे और दिसंबर तक आपके जो पांच मेन सब्जेक्ट्स हैं, history, geography, polity, economy, environment और साथ में आर्ट एंड कल्चर, ये कवर करना है नो मैटर what, ठीक। आप बीस दिन दो, दस दिन दो, ऑल्टरनेटिव डेज में पढ़ो, एक दिन में दो सब्जेक्ट पढ़ो, एक ही पढ़ो, महीने भर में एक पढ़ो, कोई इसमें रिस्ट्रिक्शन नहीं है। जो चीज़ आपके लिए वर्क करती है you have to do that. At the end आपको बस अपना सिलेबस और अपने टारगेट पूरे करने हैं, ये आपकी प्रायोरिटी है। उसके बाद वीकली बेसिस पे आप आंसर राइटिंग कर सकते हो, ठीक है, एक फुल लेंथ मॉक लगाओ वीकली बेसिस पे और, और अपना मॉक लगाओ जो कि प्रीलिम्स बेसिस के लिए, ठीक है ना। तो ये बेसिकली फेज थ्री है आपका। अब बात करते हैं फेज फोर की। इसके बाद काम थोड़ा आसान हो जाएगा क्योंकि मेजर चीजें आपने पढ़ ली हैं, जैसे कि आपने आंसर राइटिंग स्टार्ट कर दी है, ऑप्शन आपने कंप्लीट कर दिया है, जो जीएस के मेजर सब्जेक्ट्स हैं वो आपने कंप्लीट कर दिए हैं, आपने एनसीईआरटीज पढ़ ली है, पीवाईक्यू एनालिसिस अच्छे से कर लिया। अब बेसिकली अब बची कुछ चीजें हैं। अब जैसे फेज फोर है, फेज फोर दो महीने का है, ठीक है। आ, तो अब बात करते हैं गाइस फेज फोर की। तो देखो फेज फोर में आपके दो महीने हैं, ठीक है ना, जनवरी और फरवरी। अब देखो इस दो, दो महीनों में आपको क्या करना है, आपको जो जीएस के रिमेनिंग टॉपिक्स हैं जैसे कि इंटरनल सिक्योरिटी, डिजास्टर मैनेजमेंट और जो आपका वर्ल्ड हिस्ट्री हो सकता है, हो सकता है वर्ल्ड ज्योग्राफी भी नहीं किया होगा, और एथिक्स, तो जो टॉपिक्स आपने कवर नहीं करे इन दो महीने में आपको वो कवर करने हैं। क्लियर कट बात है, क्योंकि सिलेबस तो आपने ऑलमोस्ट कंप्लीट कर दिया है, मेजर चीजें आपने कंप्लीट कर दी हैं, तो ठीक है, रिमेनिंग टॉपिक्स आपको करने हैं और साथ में अपना जो पीछे पड़ा उसका रिवाइज करना है। रिविजन की अब बात करते हैं, ठीक है, आखिरी के तीन महीने अभी बताता हूं। रिविजन एक ऐसी चीज है, देखो कुछ चीजें आपको ध्यान में रखनी है, जैसे कि न्यूज़पेपर आपको डेली पढ़ना है, ठीक है ना, स्टार्टिंग से एंड तक। मंथली मैगजीन आपकी मंथली बेसिस पे खत्म होनी चाहिए नो मैटर what, क्योंकि एक अगर देखो अगर आप कंसिस्टेंट हैं तो मुश्किल से सत्तर अस्सी पन्ने की एक मैगजीन होती है। अगर आप दस पन्ने भी दिन के पढ़ते हो तो दस दिन में आपकी एक मंथली मैगजीन कंप्लीट है। But the thing is consistency, अगर आप कंसिस्टेंट हो तो कवर कर पाओगे, वरना मैं बताता हूँ नाइन्टी परसेंट एस्पिरेंट्स का पाइलअप हो जाता है। अभी मैं जितने भी एस्पिरेंट से बात कर रहा हूँ ट्वेंटी ट्वेंटी टू में देना एग्जाम, लेकिन पीछे के सात आठ महीने के करंट अफेयर नहीं पढ़े। क्यों? डिस्ट्रैक्शन हो गया था, कंसिस्टेंट नहीं थे, अब बीच में कुछ फंक्शन आ गया था, ये हो गया था, वो हो गया था, तो ये चीज़ है। तो ये आपको एश्योर करनी है। योजना मैंने कहा है अगस्त सितंबर से आपको मंथली बेसिस पे स्टार्ट कर देनी है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है रिवीजन। रिवीजन आपको डेली जो भी आपने पूरे दिन भर में पढ़ा है उसको रात को रिवाइज करो। वीकली जो भी मंडे टू सैटरडे या छह दिन जो भी आपने पढ़ा है उसको सातवें दिन रिवाइज करो। और मंथली बेसिस पे, यानी कि महीने के जो 25-26 दिन आपने पढ़ा है उसको आखिरी के 3-4 दिन में रिवाइज करो। तो डेली, वीकली और मंथली बेसिस पे रिवीजन होना चाहिए, इससे चीज़ें आप याद रहेंगी, भूलोगे नहीं, रिकॉल कर पाओगे एग्जाम में आसानी से और आपका टाइम बचेगा, ठीक है ना। बार बार एक चीज़ को गैप के बाद पढ़ोगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा, रिवाइज करोगे तो कम टाइम लगेगा, सिंपल सी बात है। तो अब बात करते हैं फेज 5 की। देखो फेज 5 में आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि फेज 5 सिर्फ आपका प्रीलिम्स फोकस रहेगा। मार्च, अप्रैल और मई 3 महीने आपका फेज 5 की तैयारी रहेगी और इसमें आपको मेंस का कुछ नहीं पढ़ना है। ऑप्शनल आपने जितना पढ़ना था पढ़ लिया है, आंसर राइटिंग जितनी करनी थी कर ली, क्योंकि देखो यार जो फेज 5 है बेसिकली जो प्रीलिम्स के लिए हमने फेज 5 रखा है, प्रीलिम्स में बहुत सारे बच्चे बाहर होते हैं और मेरा मानना यही है कि मैं तो समझता हूँ मेन से ज़्यादा टफ प्रीलिम्स होता है। क्यों? क्योंकि प्रीलिम्स में यार फोर फाइव लाख स्टूडेंट्स में से मुश्किल से पचास, पंद्रह या बीस हज़ार बच्चे सेलेक्ट होते हैं, बहुत कम, बहुत कम you know बच्चे सेलेक्ट होते हैं। और अगर आप मेंस दोगे तो उसके बाद कह सकते हैं कि ठीक है, जो सक्सेस रेट है एज कंपेयर टू प्रीलिम्स वो काफ़ी ज़्यादा है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। प्रीलिम्स में बहुत बहुत तगड़ा you know prelims में काफ़ी ज़्यादा बच्चे बाहर किए जाते हैं, तो प्रीलिम्स को हल्के में नहीं लेना है। आपने देखो साल भर से अच्छे से तैयारी कर रहे हो तो ठीक है, सिस्टमेटिक वे में आपने करी होगी तो आपने मेंस की तैयारी कर रखी है, लेकिन अब 3 महीने आपको अच्छे से प्रीलिम्स के लिए देना है और इन 3 महीने में आपका कुछ नहीं, 2-3 काम करने हैं आपने। सबसे पहले जो भी आपने अभी तक पढ़ा है प्रीलिम्स बेस पे, ठीक है ना, जो भी प्रीलिम्स फोकस्ड आपने तैयारी करी है प्रीलिम्स बेस पे, आपने जो नोट्स बनाए हैं, सबसे पहले आपको अपने रिवीजन करना है दबा के, ठीक। वैसे तो ऐसा कुछ पेंडिंग टॉपिक्स होने नहीं चाहिए, बट मैं मानता हूं कि होता है कई बार पेंडिंग चीजें रह जाती है तो उनको भी कवर करना पड़ता है, उनको भी कर सकते हो। मॉक्स पे यहाँ पे ज़्यादा फोकस आपको करना पड़ेगा, हफ्ते में 2 मॉक्स ज़रूरी हैं और आखिरी के 3 महीने यानी कि आप कह सकते हैं कि पंद्रह बीस मॉक्स अगर आप दे दो तो बहुत अच्छी चीज़ रहेगी, बाकी थ्रू आउट द ईयर आप दे ही रहे हो। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि अब आपने अगर पीवाईक्यू का एनालिसिस जो स्टार्टिंग में किया था तो साथ में अगर आपने आपने ये कह सकते हैं कि एक बुकलेट में अगर सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स नोट डाउन किए होंगे, अब आपको पता चल जाएगा कि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से, उन पर आपको ज़्यादा फोकस करना है। दैट्स इट. आपको 3 काम करना है, रिवीजन, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे ज़्यादा फोकस और आपका मॉक्स देने दबा के। एट दी एंड प्रीलिम्स के लिए इतना सफिशिएंट है। और जाहिर सी बात है उसके बाद जब प्रीलिम्स आप दे दोगे तो उसके बाद फिर सेम प्रोसीजर की मेंस के लिए आंसर राइटिंग है, मॉक्स की जगह यहाँ आंसर राइटिंग आपको दबा के करनी है, यहाँ पर ऑप्शनल पे दबा के रिवीजन करना है, फोकस बहुत तगड़ा ऑप्शनल में रहना चाहिए। बाकी जो आपके नोट्स हैं, जो भी आपने जी एस 1 2 3 के नोट्स बनाए उनको रिवाइज करना है और अगेन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उन पर ज़्यादा एम्फेसिस करना है। तो बेसिकली ये एक मोटा प्लान होता है। देखो एक चीज़ मैं बोलूँगा कि कोई भी प्लान किसी के लिए 100% वर्क नहीं करता है, ऐसा नहीं है कि ये प्लान सबके लिए वर्क करेगा, बट हाँ ये एक मैंने टाइम फ्रेम दिया है, ये डेफिनेटली हेल्पफुल रहेगा और इस टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंगली आप अपना एक स्ट्रेटेजी बना सकते हो।
मान लीजिए मैंने एनसीईआरटी को चार महीने दिए थे, तो हो सकता है अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ ली है तो आप उसको दो महीने दे सकते हो और फेज थ्री को आप दो महीने बढ़ा सकते हो। हो सकता है आप बहुत एक स्लो you know learner हो, स्टार्टिंग में दिक्कत आती है, बाद में आप पेस पकड़ते हो, तो एनसीईआरटी को आप पाँच महीने दे सकते हो, बाकी का एक महीना काट के आप एनसीईआरटी में ऐड कर सकते हो। तो वो डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन। आप वीकली बेस पे अगर आंसर राइटिंग नहीं करना चाहते, ऑल्टरनेटिव डेज पे करना चाहते हो, कर सकते हो। आप वीकली बेस पे मॉक नहीं देना चाहते, पंद्रह दिन में देना चाहते हो, कर सकते हो। कहने का मतलब है कि इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, आप अपने हिसाब से मॉड्यूल को मॉडिफाई कर सकते हैं, ऐड करना है, रिमूव करना है, योर चॉइस। बट कहीं ना कहीं एक कह सकते हैं जो एक साल का प्लान होता है वो इसी के अराउंड होता है कि ठीक है, पहले आपने एनसीईआरटी से अपनी बेसिक्स कवर करी, यानी पहले एग्जाम को समझा, फिर बेसिक्स कवर करी, फिर स्टैंडर्ड बुक्स आपने करी है, साथ में ऑप्शनल चलाना है, फिर आपकी आंसर राइटिंग और मॉक स्टार्ट हो जानी चाहिए, फिर जीएस के रिमेनिंग टॉपिक्स कंप्लीट करो और एंड में प्रीलिम्स को फुल फोकस तैयारी करो। तो बेसिकली ये एक प्लान है। तो आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। और एक और इंपॉर्टेंट मैं अपडेट दूंगा, क्योंकि 2023 का बैच यानी कि काइंड ऑफ एक पर्सनलाइज्ड बैच मैं मैं खोलने की सोच रहा हूँ, इनफैक्ट जिसमें कि लिमिटेड सीट्स होंगी। तो गाइज अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो कुछ टाइम बाद में वो फुल वीडियो डिटेल में लाऊंगा कि क्या मेरा जो बैच होगा उसमें क्या प्रोविजंस हैं, कि कौन ऐड हो सकता है और ये सारी चीज़ें। तो वीडियोस मतलब चैनल पे बने रहना, क्योंकि जैसे ही मैं चीज़ें लॉन्च करूंगा तो ऑब्वियसली सीट्स लिमिटेड ही हैं, सिर्फ हंड्रेड सीट्स हैं, and after those seats admission close हो जाएगा। क्योंकि बेसिकली मेरे को है कि थोड़ा सा इट इज़ माई कि हाँ कम बच्चे रहेंगे, क्वालिटी टाइम रहेगा, तो वो थोड़ा सा एक चीज़ है। तो जिसने एंड तक वीडियो देखा होगा पहले तो उसी को ये चीज़ पता होगी, <laughs> तो बाकी तो ये चीज़ है। And if you are interested तो ठीक है, आप थोड़ा सा बने रह सकते हैं, आप मुझे Instagram पे कांटेक्ट कर सकते हैं रिगार्डिंग दिस. बाकी जब डिटेल में प्लान आएगा तो उसके थ्रू आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो यही चीज़ थी गाइज एंड ये स्ट्रेटेजी थी। आई होप काफ़ी हेल्प मिली होगी। वीडियो लंबा ज़रूर है लेकिन एक चीज़ को समझाने में देखो टाइम तो लगता ही है, ठीक है। तो have a good day and बाकी और भी वीडियोस के साथ आएंगे।